हलो, टमिन फिमेन पॉलिटेखनी कोलेज कॉट्वाज हम थियर्यय अज्टिज्र में लाइटिंग इन डिफरेंग यूनिट्स और हाउस में स्टेर्ज और पैरस लाइट कर स्टड़ी करेंगे पैरस और स्टेर्ज में सबसे पहले हम स्टेर्ज पढ़ते हैं स्टेस में सबसे पहले हमें ये चीज़ का ध्यान रखना ज़रूरी है कि इसके अंदर दोनों तूवे स्विच होने चाहिए हम आज नीचे से हम चड़ते हैं तब और उपर से जब हम आता है तब भी हम उसको ओन या और कर सकें इस पात का हमें ध्यान रखना चाहिए प्लस इसमें सेफटी इंपॉर्टन्ट है कि हर एक स्टेप पे प्रॉपर लाइट परनी चाहिए ताकि हमें कहां पे पैर रखना है वह हम इसमें ध्यान रख सकें और इसमें किसी भी एक step की दूसरे step पर पर परचाई ना पड़े साथ ही हमारी विर्चाई भी इस तरह से हमें अवरोध ना करें कि हमें कहां कदम रखे ना है ये ना देखे जैसे कि आप यहां देख रहे हैं कि यहां से हम चड़े यहां पर हमने switch on किया फिर उपर चड़ने के बाद यहां भी एक switch है तो यहां आने के बाद हमने switch off किया यहां हम उपर से आ रहे हैं तो यहां से switch on करने के बाद नीचे आके हमने off कर दिया तो यह two way switch की importance यहां पर दिख रही है साथ ही हम यहाँ पर इस पर हैसे light लगाएंगे कि जो भी light आ रहे हैं वो trade पर पहुंच रहे हैं सभी तरह के सभी तरफ के trade पर वो proper light दे रहे हैं अगर हम उसको landing की तरफ लगाते तो हो सकता था कि उपर जाने वाले light पर तो light आते लेकि नीचे वाली पर उसकी परचाई आती इसलिए यहाँ पर हम इस staircase में ऐसी position पर light लगाएंगे कि सभी तरफ के trade पर proper light आए तो यह तो रहा कि हमने किस तरह से manage करना चाहिए इसमें हमारे पास तीन options होते हैं लाइटिंग के लिए पर्स्ट हमारी जो light है वो steps पर proper पड़े सेकिंड हम walls पर भी light दें ताकि पूरे area पर light आए थर्ड हम handrail पर light दें अब यह जो तीनो lights की जो हम लगाएंगे वो हमारे staircase के type पर भी depend करता है प्लस यह हमारी खुद की personal test पर भी हो सकता है हो सकता है कि आप handrail पर भी light दें प्लस आपके steps पर भी light पड़े उसके लिए भी light प्रवाइट करें जैसा कि आप यहां देख रहे हैं कि हर एक step की nosing के पीछे की तरफ यहां पर एक light लगी है जो नीचे के step पर light देगी प्लस handrail पर भी light है जो हमारे पूरे एरिया को eliminate करेंगी यहां भी आप देख रहे हैं कि यहां भी हमारे इस तरह से handrail पर light है जिसकी वज़े से पूरी stairs पर light जा रही है stair case पर जब हम steps पर light डालते हैं तो उसका सबसे अच्छा तरीका है LED strip light की series लगाना यह इसकी द्वारा हम बहुत अच्छे से steps को light दे सकते हैं उसके अलावा you can choose to backlight the rise of the steps if they are made of stone इस तरह से देने से हमारे stone का हर एक step भी दिखेगी प्लस उसका जो भी texture है वो भी दिखेगा और इस तरह से overall पूरा अच्छा सा हमारा एक effect भी आ जाएगा इसके अलावा हम हर एक step पे एक छूटा सा spotlight डाल कर भी हम एक elegant effect ला सकते हैं आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पर हमने हर एक step पे light दी है जो कि wall पर दी है just step के उपर light दी है यहाँ पर हमने हर एक rise पर light लगात करके trade को हमने limit किया है यहाँ भी हमने हर एक trade के just उपर light आ रही है यहाँ पर हमने walls पर light लगाई है तो इस तरह से हमारे को पूरी steps पे हर एक step अच्छे से देख रही है wall पर लगाने के लिए lights लगाने के लिए हम या तो panel light या LED strip light लगाते हैं जो कि बहुत अच्छी से light beam दे वो हम इसमें लगाएंगे इसमें हमें एक चीज़ यहां रिक नहीं होते कि how high the place how high you place the light whether it is a spotlight or light panel हम उसको एस तरह से लगाएंगे कि उसकी लगपक हमारे ground से वो एक मीटर अबव होगी इसके अलावा अगर हमने LED spot लगाई है तो वो हम step के चस्ट उपर के दरफ लगाएंगे तो यह दोनों तरह के lights को लगाने का हमने तरीका देखा अगर spotlight और light light लगाई है तो एक मीटर ground के उपर लगाएंगे या कि ground से दूर या कि LED light लगाई है तो जस्ट हम step के उपर लगाएंगे इस तरीके से वो light एक तम beautiful और gazeful लगेगी और overall light को भी वो disturbing नहीं करेगी और हमारे staircase की beauty को भी enhance करेगी एक और तरीका है हम इसमें colored light लगा सकते हैं इसमें programmable color variations पीला सकते हैं ताकि हमारी lights में भवे effect आ सके यहां पर हम देख रहे हैं कि हमने steps तो उपर जा रही है लेकिन हमने दर wall को highlight करते वे इसकी वज़ा से पूरी light पूरी stairs पर एक पूरी तरह से eliminate हो जाएगी हम है handrail पर हम lighting कैसे लगाते हैं handrail के लिए lighting handrail पर भी होती है उसकी वज़ा से वो इस porridge area को highlight या eliminate करती है इसके stairwell को पूरे stairwell को भी highlight करती है और इससे हमें safety भी मिलती है इसमें यह एक strip light भी हम लगा सकते हैं चाहिए आपकी वो किसी भी तरह किकी handrail हो जब हम strip light लगाते हैं तो एक पूरी यह मैंन के चलो एक line हमें यहाँ पर दिखती है और यह line पूरी stairs को प्रॉष्णी से नहला देती है इसमें भी हम colored light यूज़ कर सकते हैं जो कि हमारे stairs के खुबसूरते को बढ़ाएगी यह ददा stairs light अब हम देखेंगे terrace light कुछ लोग terrace पे garden भी बनाते हैं actually terrace वो जगह जहां आप शाम को रिलाक्स होने के लिए चाते हैं या एक अच्छा सा hall आपको हां मिलना चाहिए आप अपने friends के साथ भाजा के थोड़ा rest कर सकते हैं थोड़ा अपने आपको शांती में रख सकते हैं तो वहां पर कुछ लोग garden भी terrace garden भी बनाते हैं तो अगर आपके बस कुछ settings है या को terrace garden है तो उसके according हम lights लगाएंगे और plants के पीछे के तर या floor पर हम light लगाएंगे ताकि यह एक garden area भी अपना दिखे terrace is the ideal place to enjoy a beautiful evening तो इसके लिए हम spotlight या pendant light या की वॉल से attached हम इसमें lights लगा सकते हैं यहां पर कुछ examples है terrace lighting के जैसे यहां पर जो हमारे terrace की इस पेरापेट वॉल पर उपर की तरफ एक strip light लगी हुई है जो पूरे area को एक light दे रही है इस तरह से यहां पर हमने जो हमारा cutting level जैसा रहता है उसके पास में floor पर हमने lights लगाई है जो कि cutting area वाले से प्रावर्दित हो करके फिर पूरे area को light दे रहा है प्लस हमने floor lamp भी यहां पर लगाए हैं यह भी एक कुछ तरीका है हमने जैसे हम दिवाली पे एक सीरीज लगाते हैं lights की वैसे हम series से भी इस area को light दे सकते हैं तस कुछ built in light लगा करके भी हमारा कुछ अगर कोई floor area अलग से उठा हुआ है तो हम उसकी पूरी जो भी edges हैं उस पे हम light लगा सकते हैं यहां पर भी हम ceiling पे भी हम light लगा सकते हैं तो यह देखा हमने कि terrace और हमारी stairs पर भी lighting होती है और वो भी हमारी terrace और stairs को बहुत खुबसुरत बना देती हैं Thank you अभर का प्रणीघ झाल झाल